एली मेनीजर मुकाबले में मिली हार्ट से विराट कॉली टूट गई, खिलाडियों को गले लगाया, आँखें भी नम हो गई और एक वीडियो सामने आया, जी हाँ, अली मेनीटर मुकाबला आरार वर्सेज आरसीबी का हुआ, आरसीबी पहले से ही इस मैच में विजेता मानी जा रही थी, क्योंकि लगातार वे 6 मुकाबले जीत आई थी, लेकिन राजिस्थान रोयल्स ने मुकाबला भी जीत लिया, आ कि उनका सपना तोडने वाली हार थी, साथी साथ इस हार ने, उन्हें काफी दर्द भी दिया, हार के बाद एक वीडियो सामने आया है, जिसमें विराट कॉली जो हैं, खिलाडियों को गले लगा रहे हैं, तो यह जो वीडियो सामने आये, एक आखे नम दिखी थी, जब टी आखे नम दिख रही हैं, जब टीम को हार का सामना करना पड़ा, हर किसी को विराट ने गले लगाया, राजिस्तान रोयल्स को बधाय दी, तो खुद की टीम को भी वैल प्लेट कहा, इसके अलावा अगर आप तस्वीरे देख रहे हैं, तो उसमें यही दिख रहा है कि विर को भी गिरा दिया, तो उससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि विराट कॉली कितने ज़्यादा भावुक हैं, क्योंकि एक लंबा दोर विराट कॉली का चलते आ रहा है, आई पील में अगर हम देखें, साल 2008 से विराट कॉली कोशिश कर रहे हैं, कि अपनी टीम को जिताएं लेकिन ऐसा कभी हो ही नहीं पाया, लेकिन ऐसा कभी हो नहीं पा रहा, विराट कॉली की टीम 2016 में भी फाइनल में पहुँची, 2009 का भी फाइनल खेल लिया, 2011 में भी खेला, लेकिन टीम जो है वो जीत नहीं पाती, अब जैसे तैसे जब टीम की कोई उमीद नहीं थी, तब प्ले आफ में पहुंची लेकिन उसको वहां पे भी हार का सामना करना पड़ा विराट कॉली ने लगाता रन बनाए रजत पाठीदार ने परफॉर्म किया लेकिन फिर भी प्ले आफ के इस हाई वोल्टेज मुकाबले में टीम को हार का सामना करना पड़ा और यह जो वीडिय का सामना करना पड़ा और विराट कॉली काफी भावुक देखिए जब चेनने सुपर केंग्स में मैच चीता था और क्वालिफाई किया था तब विराट कॉली जोस में थे भावुक थे आंखे नम थी लेकिन अब जब हार मिली तो जोस में तो नहीं दिखे लेकिन दर्द म पाएगी वो पहुंची लेकिन अलिमिनेटर मुकाबले में वो टीम हार गई 172 रन बनाए थे लेकिन राजिस्थान रोयल्स ने 174 रन बना ली मुकाबला भी जीत लिया और क्वालिफाई 2 में भी टीम पहुंच गई लेकिन विराट की तस्वीरें वाकई कहीं ना कहीं वि का सामना करना पड़ा आपको क्या लगता है कि अब IPL ट्रॉफी कौन जीतेगा कमें सेक्सन में जरूर बताएं जीतेगा कुछ ​